हलो फ्रेंड्स बेलकम बैक आज की इस वीडियो में हम करने बाले हैं अन्बॉक्सिंग इन्फिनिक्स के स्मार्ट 3 प्लस की जो अभी अभी लाउंच हुआ है फ्रेंड्स और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहां पर लिखा है AI ट्रिपल रियर कैमरा और फ्रेंड्स मैं देखते हैं कि क्या क्य मिलता है हमें मोवाईल के साथ में फ्रेंड्स यहां से कट कर दूगा मैं गासे प्रेंड्स और भबस Me बहुत ही टाइड है फ्रेंड्स फॉक्स मुश्किल से निकाल पा रहा हूं और यहां पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स सबसे उपर मोईल है इंफिनिक स्मार्ट 3 प्लस आल कैप्चर इंपावर यूर पैशन फ्रेंड्स तो चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं फोन की लु उतार कर भी साइड मे कर देता हूं फॉन को रखते हैं साइड मे और बॉक्स में देखते हैं और भीज्ट की वाट से चेक करते हैं तो की 5W 1.2 MP का फ्रेंड्स अडप्टर रहां और साथ इमें नीचे इसमें मिलता है कि हमें केस फ्रेंड्स देखते है अच्छी क्वाल्टी का बैक अबर है फ्रेंट्स और साथ ही में हमें मिलता है सग्रीन गार्ड फ्रेंट्स आप देख सकते हैं यह हम बाद में लगा सकते हैं अपने फोन के उपर और इसके साथ है फ्रेंट्स को यह पेपर वर्ट का गाइड़ बुक है फ्रेंट्स और यह प्लास्ट का केस अच्छी क्वालिटी का केस है फ्रेंट्स इस पर डिजाइनिंग भी बहुत अच्छी है बहुत अच्छी लुक देगा मुवायल के साथ में फ्रेंट्स और फ्लाज इसे रखते हैं हम साइड में यहां पर और पेपर वर्क को भी रखते हैं यहां पर साइड सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी लुक्स और डिजाइन की फोन का डिजाइन और लुक बहुत ही अच्छी है क्योंकि एक तो यह लाइट वेट स्मार्ट फोन है जब आप इसे अपने हाथ में पगड़ेंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि आपने कोई स्मार्ट फोन पगड़ में और वेट के अगर बात के ने तो बहुत हलका हलका हलके वेट का फोन है वेख प BACK पेनल पर भी पोलि के बने से स्चेट का फ्रेम है होड़िए डिफधिट लुक है ट्रिपल के मिरा के साथ हो यहां पर फिंगर प्रिंट स्केनर भी मिलता है और नीचे की तरह आपको Micro USB port 3.5 mm jack और speaker मिलते है और right side में मिलता है आपको power button और volume key मिलेगी आपको और यहाँ पर इसके side frame में cut out मिलते है जिससे आपको अच्छा grip मिलता है और इसके left side में आपको मिलता है dedicated sim tray और उपर की तरफ आपको push नहीं दिया गया overall look बहुत ही अच्छी है mobile की अब बात करते हैं इसके display की 6.2 inches की HD display है इसके बहुत ही smooth है friends चलने में और colorful display है friends और उपर की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पर notch वाला camera दिया गया है और यह पर speaker है उपर की तरफ और बहुत ही अच्छी look है friends फोन की touch response बहुत ही अच्छा है इसके internal की अगर बात करें तो इंफिनिक्स ने इसमें Microtech का Helio A22 चिप सेट दिया है जिसमें 2GB RAM के 37GB storage मिल जाती है अब मैं आपको यहाँ पर इसका dedicated sims load निकाल कर दिखा देता हूँ आप देख सकते हैं इसे ट्रे को निकाल लेते हैं आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप दो sim और एक memory card यूज़ कर सकते हैं आप चलते हैं में बात पर जो कि फोन की सब सिखावत बात है triple camera की friends आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन camera मिलते हैं पहला camera है 13 megapixel का और दूजरा camera है 8 megapixel का और तीसरा camera 2 megapixel का है जो कि आपको लो लाइट में picture click करने में helpful रहता है camera की अगर बात करें तो बहुत ही अच्छी quality का camera है colorful picture क्लिक करता है friends आप देख सकते हैं स्क्रीन पर अगर price के according देखा जाए तो बहुत ही अच्छी camera quality है friends इतने कम प्राइस में इतनी अच्छी camera quality आपको मिल जाती है friends आप देख सकते हैं full colorful है और यहां पर picture क्लिक करता हूँ बहुत ही फास्ट है स्पीड है friends और बहुत ही अच्छी photo क्लिक करने की शमताव friends रखता है आप देख सकते हैं यहां पर आपको नीचे features मिल जाते हैं friends camera के कुश्ष और यहां पर full HD में यह आप वीडियो record कर सकते हैं friends बैटरी के अगर friends बात करें तो 3500 mH की बैटरी आपको इसमें मिल जाती है और charging का फ्रेंट मैं लिंक description box में दे दूँगा और कैसी लगी यह वीडियो comment box में जुरूर बताएं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और वेल आइकन को दुबाएं ताकि हमरी आने वाली हर वीडियो की notification आपको मिलती रहे तब तक के लिए जाहिंद वंदे मौतरों